हमास लीडर इस आउर गार्ट वीजिए प्रेश्ट अप्रेश्ट हमास लीडर इरान के राज़ानी तहरान में हमास शीफ इस्माइल हानिया कि मौत के बाद मिडलीस्ट में तनाव पर दाज़ा रहा है इरान ने इसराईल पर हमने की धंकी भी है अमेरिक और अरब देशों के और से तनाव कम दरने की खुशिशों को इरान ने एक खारिश कर दिया है जिस सरे के हालात बने हुए हैं उससे साब दिख रहा है कि जल्दी ही इरान के तरफ से कोई ऐसा कदम उठाया जाएगा जो पूरे मिडलीस्ट को तबहा कर देगा इरान के पास परमाणों हथियार होने की खबर अभी चर्चा में ही थी कि फिर से कुछ ऐसा हो गया जिसने चिंता की लखी रे खींचती है जी हाँ इसराइल के साथ युद्ध के मुखाने पर खड़े इरान की रूस ने मदद की है रूस के और से इरान को कथे तोर पर कुछ हथियार मुहया कराये गए है इरान अब्जर्वर एक्स अकाउंट पर ही हाली में एक दस्वीर शेयर करते हुए बताया गया कि गैलिक्स एयरलाइन्स का एक रूसी आई एल 76 टीडी कारगो विमान दो अगस को तहरान हवाई अड़े पर उत्रा है ये एरलाइन हथियारों के ट्रांसपोर्ट के लिए जानी जाती है ऐसे में रूस से इरान में हथियाराने का दावा किया जा रहा है इरान ने हालिया समय में यूकरिन युद्ध में उलजहे रूस की काफी मदद की खास्तोर से एरान ने रूस को ड्रोन महया कराए थे ऐसे में ये भी दावा किया जा रहा है कि अब रूस के ओर से सहेता की जा रही है अब बात यहीं खत्म नहीं होती एक बड़े अपडेट के मुताबिक रूस के सोरक्षा परिशद सचव सरगेशोईगू राष्टपती मसूद पेजेशक्यान सहित इरानी नीतरत्व के साथ बाच्शीत के लिए सुमबार को तहरान पहुंचे यह यातरा इसे समय में हो रही है जब हमास के नेताई स्माइल हानिये की पिछले सब्तहा तहरान में हत्या के बाद व्यापक शेत्री युद्ध की आशंकाओं के बीच मध्यपूर्फु में तनाव है वैसे तो रूस और इरान के बीच दोस्ती की शुरुआत तो ड्रोन सप्लाई से हुई थी लेकिन बाद में पुतिन ने इरान के भरोसे एक बहुत बड़े मिशन की शुरुआत कर दी थी अब वक्त उसे अंजाम तब पहुँचाने का है माना जा रहा है कि इरान और इस्राइल युद्ध का काउंट डाउं शुरू हो चुका है रूस ने इस युद्ध में इरान को जीद दिलाने के लिए हथियारों का बड़ा जखीरा भीश दिया है गैलिक्स एयरलाइन के विमान पहले भी हथियारों का ट्रांसपोर्ट करते रही है जुलाई 2012 में गैलिक्स एयरलाइन के विमान सीरिया में ग्रह युद्ध के बीच हथियार पहुँचाने के मामले में पसे थे इस मामले में एरलाइन के इंतराश्टे समुदाय निजाच और आरोशना की थी गैलिक्स एरलाइन्स ने विद्रोही गुटों से लड़ रही सीरियाई सरकार को छोटे हतियारों और गोला बारूद और दूसरे सैने उपकरनों की सुविधा प्रदान की थी अक्टुबर 2013 में भी गैलिक्स एरलाइन्स से प्रेंज से सुडान में हतियार ले जाने की सुविधा शामिली थी इस कारगों में छोटे हतियार और हलके हतियार भी शामिल थे जो कतित तौर पर सुडानी सरकार के लिए थे दिसम्बर 2015 में भी गैलिक्स एरलाइन्स लीबिया में हत्यारों के परिवहन के लिए सुल्ख्यों में आई क्यों खास है इरान पहुँचा रूसी विमान रूस के जिस IL-76 TD विमान के इरान पहुँचने का दावा किया गया है वो करीब 50 किलोग्राम की पेलोड क्षमता के साथ हत्यार और सेने उपकरन ले जा सकता है इस विमान से BTR बक्तरबंद कार्मिक वाहक और यहां तक की T-72 जैसे हलके टैंक भी भेज़ जा सकते हैं यह हाविद सरो कई रॉकेट लॉंचर जैसे तो खाने के टुकड़े भी ले जा सकता है रडार सिस्टम और विभिन इलेक्ट्रोनिक युद्ध उपकरनों का ट्रांस्पूर्ट भी कर सकता है तो रूस और इरान के बीच संबन कोई नए नहीं है इरान ने रूस को यूकरेन पर हमले में ड्रोन दे कर मदद की थी अब अदले में रूस इरान को इसराइल पर हमले के लिए साहे ताप्रदान कर रहा है रूस के इस कदम के पीछे एक बड़ा कारण अमेरिका का इसराइल के समर्थन में खड़ा होना है अगर इसराइल पर हमला होता है तो अमेरिका समीट पांच देशों का गड़ बंदर इरान के खिलाब खड़ा हो जाएगा ऐसे में रूस और चीने से उत्राश्ट में भी इरान का समर्धन किया था जिससे यह साफ हो जाता है कि रूस हरहाल में इरान का साथ देने के लिए तयार हो